तो चलिए आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि poshan tracker ऐप में आप लोग जिन जिन लाभार्थियों का ABHA card आईडी क्रिएट कर रहे हैं उन लाभार्थियों का ABHA card हम लोग डाउनलोड कैसे करेंगे। और जैसे कि यहाँ पे अभी आप लोग जो देख रहे हैं app not available at the moment, ये आप लोग जो पुरानी सेविकाएं हैं उनको पता होगा, लेकिन जो नई सेविकाएं हैं वो पूछ रही थी कि इस प्रकार से जो ऑप्शन खुल के आ रहा है तो क्या करना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं app not available at the moment, 12 AM से लेकर 7 AM तक आप लोग poshan tracker ऐप पे कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। जैसे ही 7 बजेगा इसके बाद आप लोग poshan tracker ऐप पे काम करना शुरू कर देंगे। तो चलिए आज हम आप लोगों को बताते हैं कि poshan tracker ऐप में जो लाभार्थियों का ABHA card बना रहे हैं उसको डाउनलोड कैसे करेंगे। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे मोबाइल में 7 बज चुका है और यहाँ पे poshan tracker ऐप आसानी से खुल जाएगा। यहाँ से हम इसको बैक करेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ पे poshan tracker ऐप को ओपन करते हैं। जैसे ही आप लोग ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो poshan tracker है वो ओपन होके आ जाएगा। आपसे एक्टिविटी के बारे में पूछेगा कि आंगनबाड़ी आज आपको खोलना है या नहीं खोलना है। उसको आप लोग जब तक नहीं भरिएगा तब तक इस प्रकार से ये पेज खुल के नहीं आएगा। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि जो लाभार्थियों का ABHA card क्रिएट कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे गर्भवती महिला, धात्री महिला और सभी बच्चों का ABHA कार्ड क्रिएट हो रहा है। जैसे कि इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि बच्चों का ABHA कार्ड कैसे बनाएंगे और जो लाभार्थी हैं उनका ABHA कार्ड कैसे बनाएंगे, आप लोग हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि जिन जिन लाभार्थियों का ABHA कार्ड बन गया है उनको हम लोग डाउनलोड कैसे करेंगे। जैसे कि सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे दो तरीकों से ABHA कार्ड download कर सकते हैं। पहला है मोबाइल नंबर और दूसरा जो ABHA आईडी हमने जनरेट किया है उसको यहाँ पे देख लेना है। जैसे कि यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, तो देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ABHA आईडी हमने जनरेट किया है इसके नंबर से भी हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मोबाइल नंबर से भी हम लोग ABHA कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं उस प्रोसेस की ओर। आपको प्रोसेस ध्यान से समझना है। जैसे कि यहाँ से हम बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद आपको गूगल क्रोम पे आ जाना है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे हम क्रोम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है health.ndhmgov.in, यानी कि ये जो हेल्थ कार्ड बनाया जा रहा है वो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की ओर से बनाया जा रहा है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। ऐसे मैं आप लोगों को डायरेक्टली लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे क्लिक करके आप लोग इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कि जो NDHM का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पे खुल के आएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है।
तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपका जो पेज है वो खुल के आ जाएगा। आने के बाद आपको यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पे 3 डॉट पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लॉगिन करने का एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से एक पेज और खुल के आ जाएगा। Login to your Abha number, यानी कि जो आपने आभा आईडी जनरेट किया है उससे भी आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के भी आप लोग जो आभा कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, चलिए मैं आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर से डाउनलोड करने के बारे में बता रहा हूँ। जैसा कि आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो नंबर डाला है और जिस नंबर से आप लोगों ने आभा आईडी जनरेट किया है OTP भेज के, उसी नंबर को आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो ये कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, जैसे कि यहाँ पे कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे भरना है, ठीक है। और अगर आपको ये कैप्चा कोड समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये दूसरा कैप्चा कोड आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग कैप्चा कोड है उसको फिल कर लेना है। चलिए हम यहाँ पे फिल करके उसके बाद मोबाइल नंबर डाल रहे हैं। तो यहाँ पे हमने कैप्चा कोड जो है वो डाल दिया है। अब चलिए यहाँ पे हम मोबाइल नंबर डालते हैं। तो हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल दिया है और कैप्चा कोड आप लोगों को इसलिए पहले डालना है क्योंकि मोबाइल नंबर डालने के बाद ये जो पेज है वो इधर से इधर आप नहीं कर पाएंगे, तो आपको कैप्चा कोड डालने में प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए आपको पहले कैप्चा कोड डाल लेना है, उसके बाद मोबाइल नंबर डाल लेना है, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पे जो कंटिन्यू का एक ऑप्शन है इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। तो जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको OTP डालने का एक ऑप्शन आएगा, यानी कि आपको OTP भेजा जाएगा। 6 अंकों का जो OTP है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। जैसे कि देख सकते हैं मोबाइल नंबर पे एक OTP आ चुका है। हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। तो हमने यहाँ पे जो OTP है वो डाल लिया है। अब आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिस लाभार्थी का आपने आभा कार्ड आईडी बनाया हुआ है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और एक मोबाइल नंबर से आपने जितने भी लाभार्थी का आभा कार्ड बनाए हैं वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो ये ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से जो आभा कार्ड है वो आप लोगों को डाउनलोड होके आ जाएगा और यहाँ पे डाउनलोड आभा कार्ड नंबर, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं हमारा जो PDF file है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। इसको हम लोग ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों का जो आभा कार्ड है वो डाउनलोड होके आ जाएगा। यहाँ पे अभी फ़ोटो वगैरह देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन इस आभा कार्ड को आप लोग उस लाभार्थी के व्हाट्सअप नंबर पे शेयर कर सकते हैं।
तो I hope आप लोगों को आज की इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आंगनबाड़ी बहनों तक शेयर कीजिएगा ताकि वो भी लाभार्थियों का ABHA card download कर सके। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।